बीते डेढ़ हफ्ते से barmer नगर परिषद के सामने nagar parishad के ही पार्षद धरने पर बैठे हैं। हालांकि चार साल में कई बार इस तरह के धरने लगाने की बात कही गई, लेकिन धरना पहली बार लगा जब बोर्ड कार्यकाल समाप्ति के स्थिति में है। इसको लेकर आज barmer सभापति loonkaran bothra ने प्रेस वार्ता का आयोजन किया है। उनसे बात करते हैं और जानने का ये प्रयास करते हैं कि आखिर वो कौन सी बातें हैं जिनको लेकर आज उनको प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करनी पड़ी है, वो भी एक महीने में दूसरी बार। सर, या तो तीन साल में बामुश्किल दो बार आप मीडिया के सामने, इस बार महीने में दो दो बार, क्या लगता है कि इस बार nagar parishad का जो भूचाल है वो दिक्कत दे रहा है आपको?
नहीं, मेरे को कोई भूचाल नहीं है। और जहाँ ये धरने की बात आई तो मैंने कहा भाई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और इनकी जानकारी तो दूं मीडिया को और जनता को, जिससे जनता को ये पता तो रहे कि शहर का विकास हुआ या नहीं हुआ। सब ये लोग कहने लगे, मैं तो कह रहा हूँ पार्षद भी अपने वार्ड में जाके और विकास के कार्यों के लिए खुद कहे कि कहाँ कहाँ विकास नहीं हुआ और कहाँ कहाँ विकास हुआ, ये खुद जानते हैं, जनता खुद जानती है।
सर, आंकड़ों का खेल तो अलग बात है, लेकिन शहर में दिखता नहीं है। जहाँ देखो गंदगी, जहाँ सर एक सेकंड, जहाँ देखो गंदगी, जहाँ देखो सड़कें टूटी हुई। बाड़मेर की ऐसी मेन सड़क कोई नहीं है, चाहे राय कॉलोनी हो चाहे रेलवे स्टेशन सामने, जहाँ पर आपको गंदगी पानी ओवरफ्लो होकर बहता दिखे नहीं। तो विकास दिख कहाँ रहा है? आंकड़े तो सब देख लिए, जनता तो विकास देखना चाहती है कि सड़कें उनकी बने, उनकी गंदगी कहीं दिखे नहीं।
ऐसा है, विकास खूब हुआ है और खूब करेंगे। जो जहाँ बात सुनो, बात सुनो, जहाँ ये आप रोड की जो मेन रोड पे पानी की गंदगी की जो बात कर रहे हो, हमने भी इसका प्लान करके कई स्थितियों से हम निकले।
तीन साढ़े तीन साल हो गए सर।
कोर्ट से स्टे मिले, कोर्ट से हमने नाले चालू किए तो कोर्ट से स्टे आया, कोर्ट से स्टे आया तो दुकानदारों ने फिर समस्या की। इस समस्या को सुलझाते हुए अब हमने नाले सुभाष चौक से लेके और आपके कलेक्टर बंगले तक हो गया और राय कॉलोनी से, राय कॉलोनी की जो हमने रोडें बनाई थी उसके बाद जब ये नाला बना और नाला बनने के बाद जो वास्तविकता वो कुछ टूट चुकी है तो वो भी मैंने उनको कह दिया है कि तुरंत प्रभाव से इसकी कार्रवाई की जाए।
सर, आप अपनी कार्यकाल की उपलब्धियां क्या मानते हैं? आप क्या मानते हैं कि ये काम जो मैंने किया ये टॉप पांच अच्छे काम है, पांच अच्छे काम आपको कौन से लगे जो आपको ये लगता है कि आपको संतुष्टि है कि बाड़मेर शहर के लिए आप सभापति बने और आपने ये मुख्य रूप से आपकी उपलब्धि है?
नहीं, जो मेन रोडें थी वो मैंने टोटल की और पांच उपलब्धियों से मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ, मैं तो ये कह रहा हूँ शहर में जहाँ जहाँ रोडें थी और जहाँ जहाँ जिस स्थिति में थी, आरयूडीपी ने तोड़ी, विद्युत विभाग ने तोड़ी, पी
आपकी बिना परमिशन थोड़ी थोड़ी होगी।
बिना परमिशन नहीं, पर विकास के कार्य होंगे और सरकार के आदेश होंगे तो उसकी पालना तो करनी पड़ेगी, काम तो करना ही पड़ेगा। और मैं आया उस समय टूटी हुई थी काफ़ी। तो
लेकिन एक बार सर आपके जब लाइट का कनेक्शन काटा था विद्युत विभाग ने, तब गैती और पावड़े वहाँ से आपने स्टेशन रोड से जब्त किए थे कि हमारे बिना इजाज़त के ये लोग खुदाई कर रहे हैं, उनके खिलाफ कोई एफआईआर वगैरह दर्ज कराई थी?
एक बार एफआईआर कराई थी।
अच्छा,
और उसकी कॉपी चाहिए तो ले जाइए।
नहीं मुझे कॉपी नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, मेरा काम पूछना है आपको सर। सर एक और चीज़ बताइए कि ये इतने दिन से धरना चल रहा है, बाड़मेर विधायक जो है, जो बाड़मेर विधायक जो है वो उन्होंने कभी आपके और पार्षदों के बीच बातचीत कराने का प्रयास नहीं किया? क्योंकि 10 साल से पहले उषा जी थे तब भी विधायक महोदय हस्तक्षेप करते थे, आपके वक्त भी कई बार हस्तक्षेप किया है उन्होंने, तो क्या इस बार उन्होंने क्या हाथ निकाल दिया, क्या किया?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। जिस समय ये धरना हुआ उस समय विधायक महोदय जयपुर गए हुए थे, आजकल आए हैं और विधायक महोदय भी वार्ता कर रहे हैं और मैं भी वार्ता कर रहा हूँ।
नौ दिन में सर आपकी बात कई बार हुई होगी, क्योंकि वो विधायक है बाड़मेर के, nagar parishad में nagar parishad में भी उनकी सरकार जब बनती, nagar parishad की सरकार जब बनती है तब पार्षदों को जिताना, टिकट बंटवारा, उनमें उनका काफ़ी योगदान रहता है। तो मतलब विधायक का को बहुत बड़ा इसमें हाथ रहता है। तो सर इस बार उन्होंने नौ दिन में कभी, वरना तो फ़ोन पे कोई अगर अपने कार्यकर्ताओं को, पार्षदों को ये कह दे कि मैं विधायक हूँ, वापस आके आपकी सुलह करा दूंगा, ऐसी कोई बात नहीं हुई क्या, या आपसे बात नहीं हुई क्या?
नहीं, उन्होंने सुलह के लिए मीटिंग कर रहे हैं और सुलह चल रही है। आजकल में सुलह ख़त्म हो जाएगी। और मैं तो सभी जो पार्षद बैठे हैं और जनहित के लिए मैं भी, आप कहो तो कलेक्टर साहब जहाँ चलना है प्रशासन के कार्य के लिए मैं भी इनके साथ चलने के लिए तैयार हूँ।
तो सर विकास, मैं वही आपको कह रहा हूँ, आवारा पशु अभी तक सड़कों पर सर घूम रहे हैं, आपने कहा कि डीसा हम भेज के आ गए, तो ये आ कहाँ से रहे हैं? मतलब ऐसा तो है नहीं कि बाड़मेर में ही पैदा हो रहे हैं, कहीं से बाहर से आ रहे हैं तो आपने रोके नहीं, ये आवारा पशु आ रहे हैं, लोग तो परेशान हैं, कई मौतें भी हो गई है, तो लोग तो सवाल करेंगे ना सर कि आवारा पशुओं की आपने आपने ये कहा कि कांजी हाउस भी हम चला रहे हैं, इतना पैसा हम खर्च कर रहे हैं, पब्लिक का पैसा खर्च कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आवारा सांड जो है वो तो सड़कों पर दिखाई देते हैं।
इसमें मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ, आवारा पशु की जो समस्या है, बाहर के गांवों से आवारा पशु आते रहते हैं और जाते रहते हैं, बात सुनो। और जिस समय जितने भी हम पशु पकड़ते हैं, पकड़ने के बाद हम बाहर जैसे पहले भेजे, अभी गौशाला में, तो इसके लिए ये समस्या तो रेगुलर की है। और मैं कोशिश करके इस व्यवस्था के लिए जिला प्रशासन से भी, कलेक्टर साहब से भी मिला और सरकार को भी लेटर भेजा है कि इसकी कार्रवाई करके कुछ भी ऐसी व्यवस्था की जाए जो शहर की व्यवस्था, मूल व्यवस्था जो है वो लोगों को तकलीफ की जो व्यवस्था है वो आवारा पशु की है। अब बाहर से कब आते हैं, कब छोड़ के जाते हैं, ये तो मैं तो कह नहीं सकता हूँ और न आप भी कह सकते हो, पर इसकी व्यवस्था
नहीं सर, कह नहीं सकते, लेकिन अगर लगातार कोई समस्या अपन देखते हैं तो उसके ऊपर नज़र तो रखी जाती है ना कि भाई मेरे शहर में अगर इस तरीके से आवारा पशु बढ़ रहे हैं तो आ कहाँ से रहे, ये जिम्मेदारी तो nagar parishad की होगी ना सर।
नहीं। रात को देखो, आपको तो 24 घंटे तो कोई आदमी वर्किंग कर नहीं सकता, और रात को किस समय डालते हैं और किस समय छोड़ के जाते हैं, ये समस्या है। इस समस्या का हम समाधान करेंगे। और
मतलब सर रात को रात को कहीं अतिक्रमण हो जाए तो भी आपको पता नहीं है कि रात को होता है, हम क्या करें, दिन को होते तो हम ड्यूटी पे होते हैं, ऐसा
मैं ये नहीं कहना चाह रहा हूँ। आप अतिक्रमण का और आवारा पशुओं का बिल्कुल अलग सिस्टम है, नहीं सिस्टम वो अलग है,
नहीं। नहीं, आपने कहा चौबीस चौबीस घंटे, भाई अतिक्रमण भी रात को होते हैं सर, ये भी शहर पे अतिक्रमण है सर। बाहर के पशु अगर यहाँ पे आते हैं तो ये भी अतिक्रमण है शहर पे, शहरवासियों की ज़िंदगी पे अतिक्रमण है सर, ठीक है। तो अतिक्रमण ज़मीन का तो फिर भी चल जाएगा, कोर्ट कचहरी से मुक्त हो जाएंगे, उनके जब सींग लगते हैं सर तो मौत होती है, ठीक है ना, वो कहाँ से निपटेंगे सर, ये अतिक्रमण से बड़ा मामला है।
उसकी व्यवस्था करेंगे, व्यवस्था और आदेशित करूंगा आयुक्त को और प्रशासन के जितने भी अधिकारी मेरे यहाँ उनको कहूंगा कि भाई इसकी व्यवस्था कैसे करके शहर में ये व्यवस्था सुचारू रूप की जाए। धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये barmer के nagar parishad के सभापति थे और इनका ये स्पष्ट रूप से कहना है कि विकास के काम उन्होंने खूब किए हैं, लेकिन ये हकीकत है कि शहर गंदगी से अटा पड़ा है, सड़कें टूटी पड़ी है, विकास कहीं दिखता नहीं है, कागज़ों में करोड़ों रुपए खर्च हुए दिखाई देते हैं। बाड़मेर विधायक इस पूरे प्रकरण को लेकर अभी तक तो चुप्पी साधे हैं और सभापति का ये कहना है कि वो इन दिनों जयपुर में थे, इसलिए बातचीत उनसे हो नहीं पाई। एक तरफ congress dhrna दे रही है और सभापति यहाँ पर अपनी पीड़ा से बाड़मेर को रूबरू करवा रहे हैं। कैमरा पर्सन अशोक दहिया के साथ Durg Singh Rajpurohit, India news, Barmer.